Hello everyone, my name is Neha, welcome back to my channel. So मैं Patent Act 1970 को एक्सप्लेन कर रही थी, उसका मैंने part 1 बनाया था, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर दे दूँगी, वहाँ से आप देख सकते हैं। आज पार्ट 2 में आपको बताने वाली हूँ कि आप पेटेंट को किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, उसका क्या प्रोसीजर है, पीसीटी क्या होते हैं, कंपलसरी लाइसेंसिंग क्या होती है, उनके इंपॉर्टेंट जितने भी सेक्शंस होते हैं वो आज आपको बताऊँगी, ठीक है। सो, यदि आपको और डिटेल में जानना है तो मैं एक्ट से रिलेटेड एक पीडीएफ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आकर दे दूंगी, आप वहां से भी इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो let's get started. Before that, if you like my video, subscribe to my channel, press the bell icon and thumb button. Thank you. अब हम बात करते हैं कि पेटेंट को एक्वायर करने की क्या प्रोसीजर है। जो हमारा Patent Act है 1970, उसकी सेक्शन 6 टू 53 में इसको एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। आज मैं इंपॉर्टेंट सेक्शन ही बताऊंगी, इसके भी कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शन है जो इसकी प्रोसीजर को एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेक्शन 6 टू 11 के बारे में, जिसमें एप्लीकेशन फॉर पेटेंट्स पता है, मैं एप्लीकेशन किस तरह से अप्लाई करनी होती है, फीस स्ट्रक्चर क्या होता है इसके बारे में, ठीक है। साथ में यहाँ पर जो इन्वेंटर होते हैं उनके बारे में भी बताया है कि जो इन्वेंटर होने चाहिए वो रियल इन्वेंटर होने चाहिए, असाइनी जो होना चाहिए वो रियल होना चाहिए, ठीक है। यदि किसी पर्सन का जो पेटेंट है और उसकी डेथ हो गई है, डिजीज्ड पर्सन है, तो लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी एप्लीकेशन को क्या कर सकता है, अप्लाई कर सकता है, ठीक है। साथ में यदि मान लो एक प्रोडक्ट को किसी, किसी एक पर्सन ने बनाया है तो सिंगल पर्सन अप्लाई करेगा। यदि एक प्रोडक्ट को मोर देन वन पर्सन ने अप्लाई किया है, बनाया है, तो जॉइंटली भी एप्लीकेशन को अप्लाई किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेक्शन 6 टू 11 में एप्लीकेशन से रिलेटेड बात की गई है। सो, अब हम बात करते हैं सेक्शन 9 के बारे में। देखो पेटेंट कब अप्लाई किया जाता है, जब हमारा क-, जो, अ, प्रोडक्ट है वो कम्प्लीटली बन चुका होता है तब हम एप्लीकेशन को अप्लाई करेंगे, ठीक है। लेकिन मान लो यदि हमारा प्रोडक्ट 70 टू 80% ही बना है और हम चाहते हैं कि हमारा जो प्रोसेस है या हमारा जो आइडिया है, डिस्कवरी है, उसको कोई चुराए नहीं, उसके लिए भी हम क्या करना चाहते हैं, हमारे प्रोडक्ट को सेव करना चाहते हैं। तो हमारे एक्ट में, पेट-, Patent Act 1970 में कुछ प्रोविज़न दिए गए हैं, सेक्शन 9 के अंदर वो आते हैं, ठीक है। इसमें यह है कि हम हमारे प्रोडक्ट को हाफली भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं। क्या है वो? प्रोविजनल स्पेसिफिकेशन। इसके अंदर क्या है कि यदि मान लो आपका जो प्रोडक्ट है वो हाफ बना है तो प्रोविजनल स्पेसिफिकेशन के थ्रू आप अपने प्रोडक्ट को सेव कर सकते हो, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, आपको ये फॉर्म फिल करना होता है, ठीक है। आप अपने फ-, जो भी प्रोडक्ट की डिटेल होती है उसमें देनी होती है। उसके बाद ये जर्नल में पब्लिश हो जाता है और यदि कोई, अ, कोई आपके जैसा प्रोडक्ट बनाता है तो इन्फ्रिंजमेंट की उसमें काउंट हो जाएगा वो, ठीक है। कोई आपको इन्फ्रिंजमेंट होगा ही नहीं आपके प्रोडक्ट का फिर, ठीक है। सेकेंड है कंप्लीट स्पेसिफिकेशन। यदि मान लो आपने 70 टू 80% बना दिया, ठीक है, और आपको इसका पेटेंट चाहिए तो आपको कंप्लीट स्पेसिफिकेशन देना होगा 12 मंथ्स के अंदर अंदर, ठीक है। यदि मान लो आपका 100% प्रोडक्ट बन गया है और आपने कंप्लीट स्पेसिफिकेशन नहीं दिया 12 मंथ्स के अंदर अंदर, तो वो पेटेंट के अंदर नहीं आएगा, ठीक है।
अब हम बात करते हैं सेक्शन इलेवन ए, ठीक है। इसमें है पब्लिकेशन ऑफ एग्जामिनेशन, ठीक है। जो हम हमने पेटेंट के लिए पहले एप्लीकेशन अप्लाई की, ठीक है, कंट्रोलर के पास वो गई, वो क्या करेगा, उसको पहले एग्जामिन करेगा और फिर उसको पब्लिक के सामने लेकर आएगा। पब्लिक के सामने लाने में भी उसको एटीन मंथ लग जाते हैं, ठीक है। यदि हम चाहते हैं कि वो पब्लिक के सामने पहले ही आ जाए, एटीन मंथ्स का टाइम ना लगे, तो हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोलर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं पब्लिक करने के लिए उसे, ठीक है। उसको पब्लिक पब, उसको पब्लिश करने के लिए, उसको पब्लिक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसको हम बोलते हैं पब्लिकेशन ऑफ एग्जामिनेशन। उसके लिए हमें एक फॉर्म फिल करना पड़ता है जिसको हम बोलते हैं फॉर्म नंबर नाइन, ठीक है। यदि हमने फॉर्म नंबर नाइन फिल कर दिया तो हमें हमारा जो जो पेटेंट है वो पब्लिक के सामने पहले ही ओपन हो जाएगा, एटीन मंथ से पहले पहले ही ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए हमें फॉर्म नाइन फिल करना पड़ता है। ये प्रोविज़न किसमें है, सेक्शन इलेवन ए में, ठीक है। सेक्शन इलेवन बी में रिक्वेस्ट की बात की गई है, जो जो पब्लिक के सामने एटीन मंथ से पहले आता है तो हमें कंट्रोलर से रिक्वेस्ट करनी पड़ती है। तो ये रिक्वेस्ट ऑफ एग्जामिनेशन किस में बताया गया है, सेक्शन इलेवन बी में, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेक्शन ट्वेल्व के बारे में, जो बात करता है एग्जामिन दी एप्लीकेशन, ठीक है। तो जो इन्वेंटर होता है सबसे पहले एप्लीकेशन को अप्लाई करेगा। एप्लीकेशन को अप्लाई करने के बाद वो कंट्रोलर के पास जाएगी और कंट्रोलर क्या करेगा, उस एप्लीकेशन को एग्जामिन करेगा। एग्जामिन में क्या करता है, वो ये चेक करता है कि जो एप्लीकेशन है वो सही है या नहीं है, ठीक है। इससे पहले ये पब्लिश हुई है या नहीं है, ठीक है, इससे पहले इसका पब्लिकेशन हुआ है या नहीं है, किसी ने इस पर ऑब्जेक्शन तो रेज नहीं किया हुआ, किसी ने इसको क्लेम तो नहीं किया हुआ। तो इस तरह से ये ये चेक करता है कि जो एप्लीकेशन है वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो ये वाली बात की गई है सेक्शन ट्वेल्व में। तो इसका क्या प्रोसीजर होता है, सबसे पहले एप्लीकेशन को अप्लाई किया जाता है, ठीक है। उसके बाद जो कंट्रोलर है उस एप्लीकेशन को एग्जामिन करता है। एग्जामिन करने के बाद आ, क्या होता है, वो जनरल में पब्लिश कर देता है एप्लीकेशन को, ठीक है, पब्लिक के लिए जनरल में पब्लिश कर दी। उसके बाद कोई भी पर्सन को इसमें ऑब्जेक्शन होता है तो वो ऑब्जेक्शन को रेज कर सकता है, ठीक है। ऑब्जेक्शन को रेज करने के बाद कंट्रोलर क्या करता है, इस ऑब्जेक्शन को वो एक्सेप्ट भी कर सकता है और रिजेक्ट भी कर सकता है, ठीक है। रिजेक्ट होने के बाद, मतलब एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गई तो ऑब्जेक्शन के रिजेक्ट होने के बाद वो पेटेंट को ग्रांट कर देता है और उसको सील कर देता है, ठीक है। तो ये इसका क्या होता है, प्रोसेस होता है। यदि मान लो एग्जामिन करने के बाद जनरल में पब्लिश हो गई, उसके बाद किसी ने इसका ऑब्जेक्शन उठाया, तो इस ऑब्जेक्शन का क्या ग्राउंड होना चाहिए, इस ग्राउंड को एक्सप्लेन किया है सेक्शन 25 में। तो सेक्शन 25 ऑब्जेक्शन के ग्राउंड को बताता है, ठीक।
अब हम बात करते हैं सेक्शन 43 के बारे में, ठीक है। ऑब्जेक्शन हुई, ठीक है, ऑब्जेक्शन का ग्राउंड भी देख लिया हमने। अब मान लो कंट्रोलर ने उस ऑब्जेक्शन को रिजेक्ट कर दिया, तो अब क्या करेगा कंट्रोलर, उस पेटेंट को ग्रांट कर देगा और सील कर देगा। तो granting and sealing of patent किसमें बताया गया है, सेक्शन 43 में, ठीक है। तो इस तरह का ये प्रोसेस होता है। तो पेटेंट को एक्वायर करने का पूरा प्रोसेस बता दिया। एप्लीकेशन कहाँ पर होती है, सेक्शन सिक्स टू इलेवन में होती है। एग्जामिनेशन की बात होती है ट्वेल्व में, ऑब्जेक्शन की बात होती है ट्वेंटी फाइव में, और पेटेंट की ग्रांट और, और, अ, सीलिंग की बात होती है फोर्टी थ्री में, ठीक है। अब हम बात करते हैं राइट्स ऑफ पेटेंटी, ठीक है। सो पेटेंटी कौन होते हैं, जिनको पेटेंट मिला होता है, ठीक है। ऐसे पर्सन जिनको पेटेंट मिला होता है उसको हम बोलते हैं पेटेंटी। तो पेटेंटी के कुछ राइट्स होते हैं, इसको बताया गया है सेक्शन 48, 63, 70 एंड 104, ठीक है। सेक्शन 48 बोलता है राइट टू यूज पेटेंट। पेटेंटी को राइट होता है कि वो अपने पेटेंट को यूज़ कर सकता है, किसी और को राइट नहीं होगा उसके पेटेंट को यूज़ करने का, ठीक है। तो सेक्शन 48 में राइट टू यूज़ पेटेंट की बात की गई है। सेक्शन 63 बोलता है right to surrender the patent, ठीक है। यदि मान लो पेटेंटी को ऐसा लगता है कि उसका पेटेंट को यूज़ नहीं हो रहा, ठीक है, कोई अदर कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हो सकती, कोई सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट फ्यूचर में नहीं हो सकता, इंडस्ट्रियल यूज़ नहीं है, वो उसको सेल करना चाहता है, जो भी रीज़न है, तो वो अपने पेटेंट को क्या कर सकता है, सरेंडर कर सकता है। ये वाली बात बोली गई है सेक्शन 63 में। तो आपको इंपॉर्टेंट सेक्शन याद करते रहने हैं, ठीक है। सेक्शन 70 बोलता है राइट ऑफ असाइनमेंट। पेटेंटी को ये राइट होता है कि वो अपने पेटेंट को किसी और को असाइन कर सकता है, किसी अदर पर्सन को वो अपने पेटेंट के राइट्स दे सकता है, ठीक है। तो राइट ऑफ असाइनमेंट की बात की गई है सेक्शन 70 में। सेक्शन 104 बोलता है राइट टू ब्रिंग सूट। इसका मतलब ये है कि पेटेंटी को ये राइट है, यदि मान लो उसको ऐसा लगता है कि उसके पेटेंट का इन्फ्रिंजमेंट हुआ है, ठीक है, तो वो क्या कर सकता है, कोर्ट जा सकता है, बेसिकली हाई कोर्ट जा सकता है। तो यहाँ पर राइट ऑफ ब्रिंग सूट की बात की गई है, ठीक है, जुरिडिक्शन की बात की गई है बेसिकली, ठीक है। हम इंपॉर्टेंट सेक्शन देख लेते हैं, जैसे पेटेंट ऑफ एडिशन। यदि हम मान लो हमारा पेटेंट है, अब हमको पता है कि उसके अंदर कुछ सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट पॉसिबल है, ठीक है, कुछ आपने न्यू आइडिया और ऐड कर किया है अपने प्रोडक्ट में, ठीक है, तो उसको आप क्या करोगे, पेटेंट में ऐड करवाओगे, ठीक है। तो पेटेंट ऑफ एडिशन की बात की गई है सेक्शन 54 और 56 में, ठीक है। सिक्स टू फिफ्टी थ्री हमारा बोलता है प्रोसीजर के बारे में, उसके बाद 54 से लेकर 56 बोलता है पेटेंट ऑफ एडिशन, ठीक है। इसमें क्या है, यदि आपको कुछ न्यू अपडेट करना हो, कुछ अल्ट्रेशन करना हो, कुछ मॉडिफिकेशन करना हो अपने पेटेंट में, तो आप क्या कर सकते हो, सेक्शन 54 और 56 का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो, अ, ये जो पेटेंट का एडिशन होगा ये तब तक ही वैलिड होगा जब तक आपका मेन इन्वेंशन वैलिड है, ठीक है। मान लो ट्वेंटी ईयर्स तक आपने कोई पेटेंट करवा रखा है किसी प्रोडक्ट में, ठीक है, आपको टेन ईयर्स में याद आया कि मुझे इसमें कुछ और मॉडिफिकेशन करना है, तो आपने उसको एडिशन, उसमें कुछ एडिशन करवा दिया, लेकिन फिर भी ये जो बनेगा ना फाइनल प्रोडक्ट वो भी ट्वेंटी ईयर्स तक, ये वाले ट्वेंटी ईयर्स तक ही वैलिड रहेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं रिवोकेशन ऑफ पेटेंट के बारे में। रिवोकेशन क्या होता है? रिवोक, रिवोक का मतलब होता है कैंसिल, ठीक है। तो पेटेंट को कैंसिल करना, ये वाली बात बोली गई है सेक्शन 64 से लेकर 66 में, ठीक है। यहाँ पर ग्राउंड भी दे रखे हैं कि किस ग्राउंड के बेसिस पर हम पेटेंट को रिवोक कर सकते हैं, और रिवोक कौन-कौन कर सकता है, ये तीन लोग पेटेंट को रिवोक कर सकते हैं, हाई कोर्ट, कंट्रोलर और सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। हाई कोर्ट किस तरह से रिवोक करेगा ये सेक्शन 64 में बताया गया है, कंट्रोलर किस तरह से रिवोक करेगा ये सेक्शन 65 में बताया है, और सेंट्रल गवर्नमेंट किस तरह से रिवोक करेगी, क्या-क्या ग्राउंड्स होंगे ये बताया है सेक्शन 66 में। एक इंपॉर्टेंट सेक्शन को देखते हैं, सेक्शन नंबर 84। सेक्शन 84 बोलता है कंपल्सरी लाइसेंसिंग, ठीक है। ये क्या होता है इसको देखते हैं। Other person can apply for licence within the three years if patentee unable to satisfy requirement of public और चार्ज अनरीजनेबल प्राइस। मान लो किसी पेटेंटी के पास पेटेंट है, ठीक है, लेकिन वो पेटेंट जो मिला हुआ है, जैसे मान लो मेडिसिन का कोई पेटेंट मिला हुआ है और वो पेटेंटी उस मेडिसिन को बहुत हाईली चार्ज कर रहा है, ठीक है, मार्केट में उसकी प्राइस बहुत ज़्यादा हाई है, और किसी पर्सन को पता है कि वो इससे कम रीजनेबल प्राइस पर भी पब्लिक को वो प्रोवाइड करवा सकता है, तो वो पर्सन क्या कर सकता है, वो लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकता है विद इन द थ्री इयर्स। जब ये इस पेटेंटी ने पेटेंट लिया होगा उसके थ्री इयर्स के अंदर अंदर कोई पर्सन लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो जो लाइसेंस मिलेगा उसको कंपलसरी लाइसेंसिंग बोलेंगे। इसमें इस पर्सन को भी ये राइट होगा कि वो उस तरह की मेडिसिन बना सकता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इंटरनेशनल एप्लीकेशन के बारे में, ठीक है। जैसे मान लो कोई पर्सन है और उसको पेटेंट करवाना है अपने प्रोडक्ट का आउटसाइड इंडिया, ठीक है, इंडिया के बाहर यदि किसी पर्सन को अपने प्रोडक्ट का पेटेंट करवाना है तो उसको एक एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ती है। उस एप्लीकेशन को बोलते हैं हम इंटरनेशनल एप्लीकेशन, ठीक है। ये एप्लीकेशन आती है अंडर पीसीटी, ठीक है। ये पीसीटी क्या एक ट्रीटी है बहुत सारी कंट्रीज़ की, ठीक है। तो कंट्रीज़ की जो ट्रीटी है पेटेंट से रिलेटेड वो है पीसीटी, इसको हम बोलते हैं पेटेंट कन्वेंशन ट्रीटी या पेटेंट कोऑपरेशन ट्रीटी, ठीक है। इस ट्रीटी में ये है कि यदि मान लो बहुत सारी कंट्रीज़ के मेंबर्स हैं और वो अदर कंट्री में अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, अपने पेटेंट को, तो क्या करना पड़ेगा, उनको एक एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ेगी, ये ट्रीटी बोलती है, ठीक है। When any person wants to register patent outside India या फिर कोई इंडिया का नहीं है, अपनी कंट्री से बाहर पेटेंट करवाना चाहता है, तो भी पीसीटी के अंदर ही वो एप्लीकेशन फाइल करेगा, ठीक है। So that is it from my side. If you like my video, subscribe to my channel, press the bell icon and thumb button. Thank you.